वेलकम तो एक्सलेंस पॉइंट क्लासिस आज हम देखने वाले हैं वेदिक मैट्स का लेक्चर नंबर 8 आप सबकी रिक्वेस्ट से आज मैं मुल्टिप्लेकेशन की और नई ट्रिक्स लाया हूं तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ बेस मेटर्ड जिसको हम वेदिक मैट्स में निखिलम सूत्र भी बोलते हैं इसका एप्लिकेशन में आपको बता दे रहा हूं बेस यहां पे जो है वो हम हमेशा 10, 100, 1000, 10,000 ऐसे को हम बेस यहां पर अजूम कर सकते हैं पहले मैंने बेसिक सम्स लिए हैं जिसमें 10, 100, 1000 फिर उसके बाद आपको 200, 300, 400 मल्टिपल बेसिस पे भी हम यहां पे डिल करेंगे चलिए तो पहला सम देखते हैं यहां पे है 12 और 16 तो यहां पे बेस किसका हो जाएगा यहां पे बेस हो जाएगा 10 का अब आपको देखना 10 से कितना जादा है तो यहां पे देखिए 2 जादा है तो हम यहां पे लिख लेंगे 2 similarly यहां पे 10 से कितना जादा है 6 जादा है तो हम यहां पे लिख लेंगे 6 अब ज़रा ध्यान से observe कीजिए 6 टूजा कितना होता है आपके पास 6 टूजा होता है यहां पर 12 अब आपको क्या करना है cross addition करना है तो चाहे आप इसका addition इस पर करा ले चाहे आप इसका addition इस पर करा ले दोनों में एक ही answer आपको मिलेगा तो सिफ एक ही place occupy करेगा अगला वाला हम transfer कर देंगे तो देखिए यहां पर सिफ 2 occupy करेगा और 1 हम transfer करा के add करा देंगे तो 18 plus 1 कितना हो गया 19 तो हमाँ पास final answer आ गया 192 similarly यहां पर देखिए 107 into 104 है आपके पास base कितने का हो जाएगा यहां पर base आप ले लेंगे 100 का अब यहां पर देखिए 100 से कितना जादा है तो मैं बोल सकता हूँ 7 जादा है similarly यह कितना जादा है 4 जादा है अब आप क्या करेंगे आप 7 into 4 कर देंगे तो 7 into 4 किया तो कितना हो गया हम आप पास answer 28 हो गया अब next है cross addition तो cross addition जब आप करेंगे तो 107 प्लस 4 कर ले तो भी आपके पास 111 आएगा चाहे आप 104 प्लस 7 कर ले तो भी आपके पास answer 111 आएगा अब ज़रा ध्यान सो observe कीजिए 100 में कितने zeros हैं दो zeros है तो यह दो places occupy कर सकता है 28 देखिए 28 भी दो place ही है तो यहाँ पे acceptable answer है तो हमाँ पास final answer हो जाएगा 11128 देखिए hardly 2 सेकंड 3 सेकंड में हमाँ पास इस लाँ मल्ल्टिप्लिकेशन की यहाँ पर answer आ जाते है अब देखिए यहाँ पर किया हो जायाए कश हम लेलेंगे 1000 का 1000 से कितना ज़ादा है यहाँ परनाी जाया लिखिए 9 जादा है similarity हमाँ इसligen में कितना ज़ादा 15 जादा है आपको क्या करना है multiplication यहाँ पर कर देना है multiplication जब आप करेंगे यहाँ पर तो क्या करेंगे 15 into 9 कितना हो जाएगा आपके पास 135 हो जाएगा similarly आप यहाँ पर cross में add करा देंगे तो 1009 plus 15 करा देंगे तो आपके पास कितना हो जाएगा 1024 हो जाएगा 1000 में कितने zeros हैं आपके पास three zeros है तो यहाँ पर three zeros तक यह acceptable होगा अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर three place है तो यह acceptable answer है इसका मतलब आपके पास answer one zero two four one thirty five यहाँ पर आपके पास final answer निकल के आ गया देखिए hardly three to four seconds में यहाँ पर हमने solve कर लिये हैं अब थोड़े complex type के sums से यहाँ पर solve करने के ट्राय करते हैं अच्छों अधर पर हमने क्या देखा था sums में आप add करा रहे थे अब यहाँ पर थोड़ा सा concept लटा करेंगे यहाँ पर हम subtract कराएंगे देखिए यहाँ पर base किसने का है अब यहाँ पर hundred का ही चल रहा है बट यहाँ सundर से कितना चोड़ा यहाँ six चोड़ा है तो आप – six करेंगे सिमिरर यहाँ पर 100 सTrberg कितना चोड़ा है थो चोटा है तो आप क्या करेंगे माइनस करेंगे अब देखें माइनस माइनस क्या होता है यहाउनीट इसमेलरिय आपधे प्लॉस माइनस ऑन सिक्सेर होग manifestation इसमेलर्ली कितना हो गया आपके पास नाइन्टीट्व सिक्स करते तो अभी आपको 92 ही answer मिलता अगर आप यहाँ पे देखे तो आपके पास base 100 का यहाँ पे हमने लिया बटलब 2 digit तक acceptable है तो यहाँ पे answer देखिए 9212 देखिए 9212 आपके पास answer आ गया है similarly यहाँ पे base कितने का हो जाएगा तो यहाँ पे 1000 का base हो जाएगा 1000 से कितना काम है यहाँ पे 2 और यहाँ पे कितना है देखिए 18 कम है तो यहाँ पे हमने लिख दिया 18 अब जारा ध्यान से देखिए यहाँ पे minus minus plus और 182 कितना होता हमाँ पास 36 होता है similarly आप यहाँ पे अगर subtract कराएंगे यहाँ पे तो 998-18 हमने अगर किया तो हमाँ पास बचा 980 similarly यहाँ से भी अगर करते तो हमारे पास 980 यह answer बचता अब यहाँ पे देखिए हमाँ पास 3 zeros है बट यहाँ पे तो 2 ही digit है तो आप क्या करेंगे एक 0 extra लगा देंगे तो यहाँ पे 0 लग जाएगा फाइनल आंसर देखिए कितना हो जाएगा 980, 030, 6 यहाँ पे पास फाइनल आंसर इसका हो जाएगा similarly आप यहाँ पे देखिए बेस कितने का हो जाएगा 10,000 का हो जाएगा कितना कम है यहाँ पे तो यहाँ पे देखिए 6 कम है जबकि यहाँ पे कितना कम है 12 कम है अब आपको क्या करना है सेम स्टेपिंग आप करेंगे यहाँ पे 12 सिग्जा कितना होता है 72 होता है और माइनस माइनस कितना हो जाता है प्लस हो जाता है आपके पास तो आप क्या कर देंगे 72 अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर आप सब्ट्रैक करा ही है तो 9994-12 आप करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा 9982 इतना आपके पास आंसर आ जाएगा अब देखिए 10,000 कभी इसे चार जीरो यहाँ पर आपके पास सिफ दो ही डिजेट है आप क्या करेंगे दो जीरो और लिख देंगे तो यहाँ पर आपके पास डबल जीरो लग जाएगा आपके पास आंसर हो जाएगा 9982 0072 यह आपने सब्ट्रैक्शन बेस्ट कोश्चन भी यहाँ पर solve कर लिया है अब और complex sums में हम deal करते हैं आज के last 4 sum देखते हैं देखें यहाँ पर है 31 into 23 तो हम देखते हैं 20 से यहाँ पर 20 का ले लिते हैं अब 20 को further कैसे लेख सकते हैं यहाँ आप लेख सकते हैं 2 into 10 अब जड़र यहाँ देखिए 20 से कितना बढ़ा है तो मैं बोल सकतों यहां 11 बढ़ा है और यहां पर थ्री बढ़ा है 11 इंटू 3 करते तो कितना आपके पास अंसर आ जाएगा 33 आ जाएगा similarly आप क्रॉस एडिशन यहां पर कराएंगे आपके पास आएगा 31 प्लस 3 यहां पर आपके पास आगया 34 23 plus 11 करते तो भी आपके पास answer 34 ही आता अब यहाँ देखिए हमाँ पास है 10 number और 0 जहाँ पे 1 है तो एक प्लेस तक ही allow करेंगे उससे पहले यहाँ पे आपके पास क्या है 2 है इस 2 का कुछ न कुछ करना पड़ेगा तो आप क्या करेंगे इस 2 को multiply करा देंगे तो 34 x 2 यहाँ पे आपके पास 68 हुआ अब यहाँ पे देखिए 33 है तो एक 3 को रखेंगे और एक 3 आप carry forward करा देंगे तो 68 प्लेस 3 आपके पास हो जाएगा 71 और आपके पास 3 बचा हुआ यहाँ पे था आपके पास answer आ जाएगा 713 फाइनल आंसर आपके पास 713 similarly यह एक special case है यहाँ पे आपके पास addition और subtraction दोनों case है बेस यहाँ पे कितने का लिया मैंने 100 का लिया अब यहाँ पे देखिए 100 से कितना जाद है 7 जाद है जबकि यह 3 कम है 7 3's आपके पास कतना होगा 21 प्लस मैनस मैनस तो आपके पास बचेगा मैनस 21 अब यहाँ पर देखिए 107 मैनस 3 किया तो आपके पास 104 हो गया अब यहाँ पर आपको rule को समझना पड़ेगा आपके पास 104 as it is लिखना है और base के बराबर आपको यहाँ पर 0 3 79 यह आपके पास एक final answer आ गया अब यहां पर दीखिए 207 और 195 अगें यहां पर बेस कितने का है आपके पास 200 का है तो हम उसको लिख सकते हैं 2 into 100 200 से कितना ज्यादा है 7 ज्यादा यहां पर 5 कम है 75 आपके पास आ जाएगा 35 तो मैं बोल दूंगा यहां पर माइनस 35 अब यहां देखिए यहां आप सब्ट्रेक कर आईए तो 207 माइनस 5 कितना हो गया यहां पर 202 इस टू का आप कुछ करेंगे तो आप 2 को मल्टिप्लाइ करा देंगे आपके पास कितना हो गया यहां पर 404 अब आप क्या कराएंगे बेस के according 0 लगाएं क्योंकि यह ने 25 तो आपके पास final answer आ गया 40365 देखिए within seconds आपके पास answer आने लगा है अब यहां पर देखिए यह बहुत बड़ा sum देख रहा है बट within seconds यहां पर solve होता है similarly 1000 का बेस यहां पर कितना जादा है 25 जादा है जबकि यहां पर कितना कम है यहां पर यहां पर यहां पर आ गया माइनस 75 अब यहां पर आप देखिए 1025 माइनस 3 किया तो कितना हो गया 1022 बेस के according 0 लगा देंगे 1022 12 and 3 यहां पर आपके पास 75 आपको last में subtract करना पड़ेगा आपके पास आज आएगा कितना देखिए यहां पर 102 as it is 2000 में से 1925 देखिए यह आपके पास 1021925 यह आपके पास final answer यहां पर आ गया है आज की method आपको कैसे लगी मुझे comment में जरूर बताइए चैनल पर अगर नए है तो आप subscribe कीजे और bell icon प्रेस कर लिजे ताके आपको हमाई latest video मिलती रहे thank you and have a nice day